नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1600 को तीन भागों में इस प्रकार विभाजित कीजिए कि पहले भाग के सातवें, दूसरे भाग के पांचवें और तीसरे भाग के चौथाई भाग बराबर हों। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम ऑप्शन से करते हैं। पहला जो नंबर है उसका सातवां भाग, तो ए ऑप्शन में देखिए 907 से भाग होता है, नहीं होता, तो ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। बी ऑप्शन में जो पहला नंबर है 700, क्या वो 7 से भाग होता है? बिल्कुल होता है। 700 के डिवाइड में 7 करेंगे तो 100 आएगा, तो बी ऑप्शन हमारा सही हो सकता है। उसके मैं नंबर लिख रहा हूँ 700, 500 और 400। सी ऑप्शन में भी 700 है, तो सी ऑप्शन भी सही हो सकता है, 700, 600 और 300, ठीक है। लेकिन डी ऑप्शन में 800 है, डिवाइड में 7 करूँगा तो डी डी ऑप्शन ये गलत है, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन और सी ऑप्शन जो है वो हमारे सही हो सकते हैं। अब इनमें से किसी एक को सिलेक्ट करना है। वो क्या कहता है, पहले भाग के सातवां भाग, ठीक है ना। पहला जो नंबर है इसका सातवां हिस्सा कितना रहेगा, 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 100। यहाँ भी वन बाई सेवन करेंगे 700 का तो क्या आएगा 100, ठीक है। अब दूसरा भाग यानी दूसरा नंबर 500 और यहाँ पे 600 दिया गया है, उसका पांचवा, तो 500 का पांचवा भाग कौन सा है, 100, और 600 का पांचवा भाग कौन सा है, 120, ठीक है। ये दोनों अलग अलग हैं जबकि बराबर होने चाहिए, तो सी ऑप्शन भी गलत हो गया। बचा कौन सा, बी। अब बी में 400 और है, हालांकि आंसर तो हमें पता चल गया, लेकिन ये भी चेक करते हैं। तीसरे भाग के चौथाई भाग, तीसरा भाग ये है 400, इसका चौथाई भाग यानी वन बाई फोर कितना आ गया, 100। आप देख सकते हो तीनों नंबर इक्वल हैं, तो option B is the right answer.